तो दोस्तों, आज 21 दिसंबर 2018 हो चुका है और आज शुक्रवार के मुख्य समाचार Breaking News हेडलाइन और आज की बड़ी खबरें आपके लिए हाजिर हैं। तो चलिए सीधे चलते हैं आज की पहली खबर की तरफ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि अब ग्राहकों को धोखा नहीं दे पाएंगी कंपनियां, झूठे प्रचार पर होगी दो साल की जेल और 10 लाख का जुर्माना। जी हां, आम जनता के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आई है सरकार की तरफ से। जैसा कि आप जानते हैं, आजकल बहुत सारी कंपनियां प्रचार कुछ करती हैं और सामान कुछ देती हैं और ग्राहक को साफ साफ धोखा दिया जाता है, लेकिन इस पर सरकार सख्त हो गई है। अगर आपके साथ कोई भी कंपनी धोखाधड़ी करती है, जिस तरह के प्रचार करती है उस तरह का सामान आपको नहीं देती, चाहे ऑफलाइन मोड में चाहे ऑनलाइन मोड में, तो आप उस कंपनी के खिलाफ शिकायत कर सकते हैं। शिकायत सही होने पर कंपनी को 10 लाख का जुर्माना लगाया जाएगा और दो साल की कैद भी दी जाएगी। प्लस में दोबारा ऐसा जुर्म करने पर कंपनी को 50 लाख का जुर्माना देना पड़ेगा। और दोस्तों, आज की अगली खबर, अब मदर डेयरी बेचेगी दाल चावल और मसाले। जी हाँ, मदर डेयरी की तरफ से ये एक बड़ी खबर आई है कि अब मदर डेयरी दूध वगैरह के बाद अब फल सब्जियां भी बेचेंगी। आपको बता दें, जो ताजा रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक ये बताया गया है कि ये बिल्कुल सर्टिफाइड चीजें होंगी, यानी बिल्कुल सुरक्षित होंगी और बिल्कुल साफ तरीके से आप तक पहुंचाई जाएंगी। इतना ही नहीं, अब मदर डेयरी दाल चावल मसाला बाजरा मेवा आटा बेसन ये सब भी बेचेगी। तो अगर अब आपको साफ सुथरी सब्जियां चाहिए तो आप मदर डेयरी से खरीद सकते हैं। अगली खबर, 24 जनवरी से पूरे देश में एक ही इमरजेंसी नंबर सिर्फ 112 करना होगा डायल। जी हां, सरकार की तरफ से ये भी एक बड़ी खबर आई है कि अगले महीने की 24 तारीख से अब आपको इमरजेंसी सेवा के लिए 100 नहीं बल्कि 112 डायल करना पड़ेगा। आपको इसी एक नंबर पर सारी इमरजेंसी सर्विस दी जाएंगी, जैसे एम्बुलेंस की सर्विस है, दमकल केंद्र की सर्विस है। हमने ये खबर आपको पहले भी बताई थी, लेकिन उस समय डेट फाइनल नहीं थी कि इसे कब से लॉन्च किया जाएगा। फाइनली इसकी डेट 24 जनवरी बता दी गई है। और दोस्तों, अगली खबर बताने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो तो देख रहे हैं पर वीडियो को देखने के बाद लाइक जरूर कर दें और अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक करना, आपका शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल है। और दोस्तों, आज की अगली खबर के तीन साल से कम आयु के बच्चों के दाखिले पर पाबंदी, उल्लंघन करने वालों की खैर नहीं है। तीन साल से कम आयु के बच्चों का अब निजी स्कूलों में दाखिला नहीं हो पाएगा। आपको बता दें, ये बिल्कुल नया नियम लागू किया गया है। अगर कोई भी तीन साल से कम वाले बच्चे को स्कूल में डालने की कोशिश करता है तो उस पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें, फिलहाल ये नियम हरियाणा के लिए लागू किए गए हैं। ऐसा हो सकता है कि इसे बहुत जल्द ही देश के बाकी राज्यों में भी लागू कर दिया जाए। और दोस्तों, आज की अगली खबर के एक रुपए में मिल रहा है तेल, दाल और चीनी। इन ई कॉमर्स कंपनियों ने निकाली है सेल। जी हाँ, ई कॉमर्स कंपनी flipkart एक अनोखी तरह की सेल लेकर आया है। आपको flipkart पर मात्र एक रुपए में दाल, तेल, चीनी, साबुन मिल जाएगा। इस ऑफर को पूरे देश में लागू किया गया है। साथ ही इसके लिए एक छोटी सी शर्त रखी गई है कि आपको पहले पांच सौ रुपए का सामान खरीदना पड़ेगा, फिर उसके बाद आपको सिर्फ एक रुपए में दाल, तेल या चीनी या इसी तरह की कोई चीज दी जाएगी। अगली खबर, स्वामी का नया स्मार्ट एसी लॉन्च, सर्दी में मिलेगा गर्मी का एहसास। स्वामी ने अपना स्मार्ट एसी लॉन्च कर दिया है, जिसकी कीमत लगभग सत्ताईस हजार रूपए रखी गई है। इसकी सेल 27 दिसंबर 2018 से शुरू होगी, लेकिन हम आपको बता दें फिलहाल इसे सिर्फ अभी चीन में पेश किया गया है, लेकिन साथ ही में ये रिपोर्ट आई है कि इसे बहुत जल्द ही इंडिया में भी लॉन्च कर दिया जाएगा। ये एक स्मार्ट टीवी होगा और इसमें काफी सारे फंक्शन भी होंगे। और दोस्तों आज की अगली खबर कि पाकिस्तान से सजा काट लौटे हामिद अंसारी ने कहा कि फेसबुक पर कभी भी प्यार मत करना। दोस्तों आपको बता दें भारतीय नागरिक हामिद अंसारी अभी हाल ही में पाकिस्तान के जेल से छूट कर आए हैं। आपको बता दें हामिद ने फेसबुक के जरिए एक लड़की से दोस्ती की थी और उसी लड़की के चक्कर में वो पाकिस्तान की जेल तक पहुंच गए और उन्हें पूरे छह साल तक कैद में रखा गया। आपको बता दें जो रिपोर्ट सामने आई है उसके मुताबिक पूरे भारतीयों को आगाह किया गया है कि वो किसी भी लड़की से जो अनजान हो उससे फेसबुक वगैरह पर दोस्ती ना करें। अगली खबर, मोदी सरकार ने किन्नरों को दिया नया साल का खास तोहफा, अब रेल यात्रा में मिलेगी छूट। भारतीय रेलवे ने किन्नरों को नए साल में खुशखबरी दी है। आपको बता दें अब तक किन्नरों को रेल यात्रा पर कोई भी छूट नहीं मिलती थी। जैसे पुरुष यात्री अगर 60 साल से ज्यादा की उम्र का होता है तो उसे 40% की छूट दी जाती है, लेकिन किन्नरों को ऐसी कोई छूट नहीं दी जाती थी। लेकिन फाइनली अब 2019 के बाद किन्नरों को भी 40% की छूट दी जाएगी। और दोस्तों आज की अगली खबर के अमेज़न ने किया सिखों का अपमान, बेच रहा है गुरुद्वारा मंदिर की तस्वीर वाले पायदान, कालीन और टॉयलेट सीट। जी हां दोस्तों, फिर से एक बार अमेज़न विवादों में फंस गया है। आपको बता दें अभी हाल ही में अमेज़न की वेबसाइट पर सिखों के अपमान वाली तस्वीरें आई हैं। सिखों का जो गुरुद्वारा है, सिखों का जो स्वर्ण मंदिर वाला गुरुद्वारा है, उसकी फोटो के साथ अमेज़न पर पैर पोंछने वाले पायदान मिल रहे थे, साथ ही में टॉयलेट सीट मिल रही थी और कालीन मिल रही थी, यानी टॉयलेट की सीट पर उस मंदिर का फोटो छपा हुआ था। लेकिन इस पर जैसे ही सिखों की तरफ से एक्शन लिया गया तो कानून की तरफ से अमेज़न को नोटिस भेज दिया गया कि इसे जल्द से जल्द हटाएं और पूरे सिख समुदाय से माफी मांगे। और दोस्तों आज की अगली खबर के यहाँ नकली नोटों की इतनी बड़ी खेप देख सकते में आई पुलिस। देहरादून की सहसपुर पुलिस ने रुड़की में 500 और हजार के नकली नोट तैयार कर उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के बाजार में उतारने वाले गैंग का भांडा फोड़ दिया है। आपको बता दें अभी हाल ही में 500 और 100 के नोट करीबन छियानवे हजार रुपए पकड़े गए हैं, तो आप सावधान हो जाइए और अब 100 का नोट लेते वक्त भी उसे ध्यान से चेक कर लें और 500 का नोट लेते वक्त भी, खास करके ये बात उत्तर प्रदेश के लिए आई है तो वहां के लोग ज्यादा सतर्क रहें। और दोस्तों आज की अगली खबर कि उज्ज्वला योजना मुफ्त LPG कनेक्शन पर बड़ा फैसला, अब इनको भी फ्री में मिलेगा गैस सिलेंडर। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं अभी हाल ही में हमने आपको एक खबर बताई थी अपने मुख्य समाचार में कि अब बहुत जल्द ही उन लोगों को बिल्कुल फ्री में गैस कनेक्शन मिलेगा जिनके पास राशन कार्ड है। तो फिलहाल उस वक्त तक ये खबर आई थी, लेकिन फाइनली अब ये खबर आ गई है कि इसके लिए आप किसी भी एजेंसी पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने वाले की उम्र 18 वर्ष से ऊपर होनी चाहिए और आपको एक पेपर पे ये लिख के देना पड़ेगा कि आपको सच में इसकी जरूरत है, तो आपको बिल्कुल निःशुल्क भारत सरकार की तरफ से गैस कनेक्शन दिया जाएगा। और दोस्तों आज की अगली खबर के इन बैंक खाते में जमा होंगे ढाई ढाई हजार रुपए सरकार ने किया ऐलान। राज्य सरकार ने चाय बगानों में काम करने वाले सात लाख से ज्यादा कर्मचारियों के खाते में जमा करने का फैसला लिया है। आपको बता दें, यह राशि उन खातों में जमा करवाई जाएगी जो दो साल पहले नोटबंदी के ठीक बाद खोले गए थे। अब हो सकता है कि नोटबंदी के बाद जो खाते और खोले गए हैं तो बाकी राज्यों में भी इसकी सुविधा दी जाए, लेकिन फिलहाल सरकार की तरफ से इसकी पुष्टि नहीं है, लेकिन असम के लोगों को ये मिलेगा। और दोस्तों, आज की अगली खबर के एक सौ एक रुपए में खरीदें वीवो स्मार्टफोन। आइए बताते हैं कैसा है ये खास ऑफर। वीवो इंडिया ने कस्टमर के लिए एक सौ एक रुपए में स्मार्टफोन देने का फैसला लिया है, लेकिन हम आपको बता दें ये ऑफर सिर्फ ऑफलाइन मोड में है, यानी आपको शॉप से जाकर फोन खरीदना पड़ेगा। अगर आपके पास सिर्फ एक सौ एक रुपए होगा तो आप उतना ही पैसा देकर अपने घर फोन ला सकते हैं। बस फोन की कीमत दस हजार रुपए से ज्यादा होनी चाहिए और साथ ही में आपको बाकी बचे पैसे छह इंस्टॉलमेंट में चुकानी होगी। तो आप सिर्फ एक सौ एक रुपए देकर वीवो का स्मार्टफोन ला सकते हैं। और दोस्तों, आज की अगली खबर के कैश लेन देन में भूल गए ये चार नियम तो देना पड़ सकता है लाखों का जुर्माना। आपको बता दें, अगर आप एक दिन में दो लाख रुपए से ज्यादा किसी से लेन देन करते हैं तो इसके लिए आपको जुर्माना देना पड़ सकता है। आपको बता दें, ये कैश ट्रांजेक्शन की बात हो रही है, यानी जो आप कैश पैसे लेन देन करते हैं। साथ ही आपको बता दें, अगर आप कोई बिजनेस वगैरह करते हैं तो आप उसमें रोजाना दस हजार रुपए से ज्यादा का कैश भुगतान नहीं कर सकते, यानी आप अपनी किसी भी चीज के लिए दस हजार रुपए से ज्यादा कैश खर्च नहीं कर सकते। और दोस्तों, आज की अगली खबर के लोन लेकर कार खरीदने वालों के लिए अच्छी खबर, एचडीएफसी बैंक ने शुरू की ये खास स्कीम। जी हाँ, अगर आप लोन से कार वगैरह लेना चाहते हैं तो एचडीएफसी बैंक की तरफ से एक बहुत अच्छी स्कीम निकल कर आई है। आपको बता दें, एचडीएफसी बैंक की तरफ से जो कार लोन दिया जाता है वो एक लाख से लेकर बीस लाख के बीच में होता है। स्कीम के तहत इसकी खासियत यह है कि आम कार लोन के मुकाबले में इसका टोटल इंस्टॉलमेंट चौबीस परसेंट कम आएगा। शुरुआत के तीन सालों में आपकी ईएमआई कम होगी और धीरे धीरे इसमें बढ़ोतरी की जाएगी, जिससे आपको पता नहीं चलेगा कि आपने लोन के पैसे कब चुका दिए। और दोस्तों, आज की अगली खबर के महिलाओं और बुजुर्गों के लिए ट्रेनों में बढ़ेगा आरक्षण कोटा, मिलेंगी लोअर बर्थ। जी हाँ दोस्तों, इंडियन रेलवे की तरफ से एक और बड़ी खबर आई है। जल्दी ट्रेनों में बुजुर्गों और गर्भवती महिलाओं के लिए लोअर बर्थ की संख्या बढ़ाई जाएगी। आपको बता दें, इस समय बुजुर्गों की सीट है और महिलाओं की भी सीट है, लेकिन जो बुजुर्ग ज्यादा कमजोर होते हैं और जो महिलाएं गर्भवती होती हैं, कई बार उनकी सीटें ऊपर की भी हो जाती हैं, जिनमें उनको चढ़ने उतरने में काफी दिक्कत होती है। तो इंडियन रेलवे ने यह फैसला लिया है कि अब बहुत जल्दी बुजुर्गों को और गर्भवती महिलाओं को नीचे की लोअर बर्थ दी जाएगी। और दोस्तों, आज की अगली खबर के फेसबुक आपकी निजी जानकारियां टेक कंपनियों से कर रहा है साझा, लीक दस्तावेजों में हुआ है खुलासा। जी हाँ दोस्तों, फेसबुक की तरफ से एक बड़ी खबर आई है कि फेसबुक पर आप जो भी अपनी जानकारी देते हैं या कोई फोटो डालते हैं, चाहे प्राइवेट करके या पब्लिक करके, जिन फोटो को आप नहीं चाहते कि कोई देखे, जिन वीडियो के बारे में आप चाहते हैं कि उसे कोई ना देखे, या कोई आपकी ऐसी जानकारी होती है जिसे आप प्राइवेट रखना चाहते हैं, लेकिन आपकी सारी ही जानकारी फेसबुक आपको बिना बताए टेक कंपनियों से साझा कर रहा है, यानी आपकी वो जानकारी आपसे पूछे बिना दे देता है। तो हमारी तो यही राय है कि आप अपनी कोई भी जानकारी किसी भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे ना रखें। और दोस्तों, आज की अगली खबर के नौकरी जाने पर अब सैलरी की कम होगी टेंशन, सरकार तीन महीने तक देगी इतने पैसे। नौकरी जाने के बाद पैसे की किल्लत होने पर अब कर्मचारी राज्य बीमा निगम आपकी मदद करेगा। मान लीजिए आपकी नौकरी चली जाती है तो आपको नब्बे दिनों के वेतन का पच्चीस सहायता राशि के तौर पर दे दिया जाएगा। बाकी आप अधिक जानकारी के लिए ABVKY की योजना को इंटरनेट पर जाके जान सकते हैं। और दोस्तों, आज की अगली खबर के ट्रेन एटीन की तरफ़ पटरी पर सर पर दौड़ेंगी एक्सप्रेस ट्रेनें। नीति आयोग ने रेलवे के लिए तैयार किया बड़ा प्लान। जी हाँ दोस्तों, इंडियन रेलवे की तरफ़ से एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है कि जो मेल ट्रेनें हैं और जो सुपर फास्ट ट्रेनें हैं, उनकी स्पीड बढ़ाई जाएगी। अभी जो हाल ही में एक ट्रेन एटीन बनी है हमारे इंडिया में, जो कि बहुत सारे तकनीकों से लेस है। ट्रेन एटीन ट्रेन लगभग 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है। उसी ट्रेन का हवाला देकर बताया गया है कि अब जो नॉर्मल रेलगाड़ियाँ हैं, वो भी उसी स्पीड से दौड़ सकेंगी और सुरक्षा के साथ इसको कब तक तैयार कर पाता है, वैसे बता दें जो डेट बताई जा रही है वो 2022 से लेके 2023 तक बताई जा रही है कि इस काम को पूरा कर लिया जाएगा। और दोस्तों, आज की अगली खबर के व्हाट्सएप चलाने वालों के लिए आई बड़ी खबर। दोस्तों, अगर आप व्हाट्सएप चलाते हैं तो आपके लिए एक बड़ी खबर आई है। अब आप व्हाट्सएप ऐप को सुरक्षित रखने के लिए फिंगरप्रिंट सेंसर का इस्तेमाल कर सकते। व्हाट्सएप जल्द ही इसे आईओएस यूज़र के लिए फेस आईडी और टच आईडी फीचर जारी करने वाला है। व्हाट्सएप की तरफ़ से इस फीचर का देने का मकसद यह है कि यूज़र की जो चैट वगैरह है, चाहे उसकी कोई भी जानकारी है, वो कोई ना देख पाए। और दोस्तों, आज की अगली खबर, किसानों को कर्ज माफ़ी, अर्थव्यवस्था के लिए जहर के सामान, बैंकों को लगेगी भारी चोट। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में और छत्तीसगढ़ में और राजस्थान में किसानों के कर्ज को माफ़ किया गया है। लेकिन हम आपको बता दें, जो एक बड़ी रिपोर्ट सामने आई है, उसके मुताबिक इकट्ठे इतना कर्ज माफ़ करने पर भारत की अर्थव्यवस्था जो है वो बिगड़ सकती है। साथ ही बैंकों को भारी चोट लगेगी, बैंकों की इस पर चिंता बढ़ गई है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। और दोस्तों, आज की अगली खबर के अब आपकी फ़्लाइट नहीं होगी लेट, डीजीसीए कर रहा है नई योजना पर काम। जी हाँ, जो यात्री इससे परेशान है कि उनकी फ़्लाइट बार बार लेट हो जाती है, तो उनकी इस मुश्किल का हल बहुत जल्दी निकलने वाला है। एक इस तरह की तकनीक डेवलप की जा रही है जिसके ज़रिए आपकी कोई भी फ़्लाइट लेट नहीं होगी। जैसे ही ये तकनीक पूरी हो जाएगी तो एक तरीके से ये हवाई यात्रियों के लिए तोहफा होगी। और दोस्तों, आज की अगली खबर, हैंडवाई की कारें तीस हज़ार रूपए हुई महँगी, एक जनवरी से लागू होंगी नई कीमतें। ऑटोमोबाइल कंपनी हैंडवाई ने बाइक कार कंपनियों की तरह अपनी सभी कारों की कीमतों में तीस हज़ार रूपए की बढ़ोतरी कर दी है। अगर आपको अभी कोई कार वगैरह खरीदनी है तो उसे इकतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह से पहले खरीद लें, वरना आपको एक जनवरी से किसी भी कार पर दस हज़ार, बीस हज़ार या तीस हज़ार या पचास हज़ार रूपए भी ज़्यादा देने पड़ सकते हैं, क्योंकि एक जनवरी से सभी कारों की कीमत बढ़ जाएगी। दोस्तों, आज की अगली खबर, अनुष्का शर्मा ने पहनी इतनी महँगी ड्रेस कि एक गरीब बारह महीने तक खा सकता है पेट भर खाना। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में अनुष्का शर्मा ने ज़ीरो फ़िल्म के प्रमोशन के लिए एक ऐसा ड्रेस पहना है जिसको लेकर खबरों ने ज़ोर पकड़ लिया है। खबरों में तो यहाँ तक कह दिया गया है कि जितनी महँगी ड्रेस अनुष्का शर्मा ने पहनी है सिर्फ़ एक दिन में, उतने पैसे में एक गरीब परिवार बारह महीने तक खाना खा सकता है, अपना खर्च चला सकता है। आपको बता दें, हाल ही में अनुष्का शर्मा ने जो ड्रेस पहनी थी उसकी कीमत एक लाख उनहत्तर हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए थी। और दोस्तों, आज की अगली खबर के देशी मोबाइल कंपनी का दौरा करने आए साठ चीनी लोगों को लगी फटकार, तुरंत भारत छोड़ने का आदेश। जी हाँ दोस्तों, चीन की तरफ़ से साठ लोग ऐसे आए थे जो लोग देशी मोबाइल कंपनी है, यानी हमारे भारत में जो मोबाइल की कंपनी है, उसका दौरा करने आए थे। तो इसमें हो सकता है कि बहुत सारी साजिशें हो, चीनी लोग ये पता करना चाहते हो कि आखिर किस तरीके का काम चल रहा है इंडिया में, लेकिन सरकार ने इन सभी साठ लोगों को फटकार लगाई और तुरंत भारत छोड़ने का आदेश दे दिया है। तो दोस्तों आइए अब आपको फटाफट से पेट्रोल डीजल का ताजा भाव बताते हैं और साथ ही में सोने चांदी का ताजा भाव भी। लेकिन उससे पहले आपके लिए एक छोटा सा सर्वे, अगर आप इसमें हिस्सा लेंगे तो इससे आपका माइंड भी तेज होगा। आपको इसी वीडियो के नीचे comment करके बताना है कि भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जो सबसे अच्छा है, जो सबसे ज्यादा डिजिटल है और सबसे ज्यादा पूरे देश में आगे है। तो फटाफट से इसका जवाब इसी वीडियो के नीचे comment बॉक्स में लिख डालिए। दोस्तों बात करें पेट्रोल डीजल के ताजा भाव की, तो लगातार दो दिनों से पेट्रोल के दामों में ना कोई कमी की जा रही है ना कोई बेसी की जा रही है। तो आपको बता दें पिछले दिन गुरुवार को भी पेट्रोल के दाम स्थिर रहे। अभी राजधानी दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल की कीमत सत्तर रुपए तिरसठ पैसे है। वहीं बात करें डीजल की, तो अभी राजधानी दिल्ली में एक लीटर डीजल की कीमत चौसठ रुपए चौवन पैसे है। और दोस्तों बात करें सोने चांदी के ताजा भाव की, तो पिछले दिन गुरुवार को दिल्ली के सर्राफा बाजार में सोना एक सौ पचास रुपए महंगा हुआ है। अभी दिल्ली के सर्राफा बाजार में दस ग्राम सोने की कीमत बत्तीस हजार रुपए है। वहीं बात करें चांदी की, तो पिछले दिन चांदी पर एक सौ तीस रुपए घटाए गए हैं। चांदी एक सौ तीस रुपए सस्ता होने के बाद अभी दिल्ली के सर्राफा बाजार में एक किलो चांदी की कीमत सैंतीस हजार सात सौ पचास रुपए है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और रोजाना की ताजा खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तो बेल का आइकन भी जरूर दबाएं। Thanks for watching.